नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में नियोजन नीति को लेकर अभ्यर्थियों की आक्रोश रैली 19 दिसंबर को Jharkhand बंद। सरकार की नियोजन नीति पर Jharkhand हाई कोर्ट के फैसले के बाद प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे 500 से अधिक अभ्यर्थियों ने शनिवार को पदयात्रा निकाली। इन छात्राओं ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन और शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के पुतले फूके। छात्रों ने उन्नीस दिसंबर को Jharkhand बंद की घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार जानबूझकर ऐसा कर रही है। सरकार की शुरू से ही नियोजन नीति लाने की मंशा नहीं थी, इसलिए सरकार ने असंवैधानिक व साजिश के तहत गलत नियोजन नीति 2021 लाने का काम किया था। हाई कोर्ट के निर्णय के बाद करीब पचास हजार नियुक्तियों पर सीधा असर पड़ रहा है, जबकि राज्य में साढ़े तीन लाख पद खाली पड़े हैं। सरकार के गलत निर्णय से Jharkhand के हजारों छात्रों का भविष्य खराब हो गया है। सेंट्रल लाइब्रेरी और स्टेट लाइब्रेरी से निकलकर ये अभ्यर्थी अल्बर्ट एक्का चौक पहुंचे। इसके चलते अल्बर्ट एक्का चौक लगभग आधा घंटा तक जाम रहा। पुलिस प्रशासन ने मकसद कर जाम हटाया। इसके चलते कई स्कूल बस जाम में फंसी रही। अभ्यर्थियों ने सरकार के खिलाफ अपना आक्रोश दिखाया है। उनतीस दिसंबर को मुख्यमंत्री 50 स्कूलों की करेंगे शुरुआत। अपने सरकार के तीन वर्ष पूरे होने पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन राज्य की जनता को 50 नए स्कूल ऑफ एक्सीलेंस की सौगात देंगे। Ranchi सहित राज्य के विभिन्न जिलों में खोले जा रहे इन स्कूलों में सारी अत्याधुनिक सुविधाएं मौजूद रहेंगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने जानकारी देते हुए कहा है कि इन विद्यालयों में प्रयोगशाला से लेकर कंप्यूटर लैब तक रहेगा, जिससे बच्चे अत्याधुनिक रूप से पढ़ सके। बता दें, पहले चरण में Ranchi सहित राज्य भर में अस्सी स्कूल तैयार हो रहे हैं। Ranchi में राज्य सरकार ने पहले चरण में चार स्कूल ऑफ एक्सीलेंस स्वीकृत किया है। दूसरे चरण में तीन सौ पैंतीस राज्य में स्कूल बनेंगे। वहीं इस तरह से राज्य में कुल चार सौ पाँच स्कूल बनने हैं। सरकार का लक्ष्य है कि हर पंचायत में एक स्कूल ऐसा हो जिससे बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल सके। खतियान नीति लागू करने से कोई नहीं रोक सकता मंत्री। जब तक शरीर में जान है राज्य में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति को लागू होने से कोई रोक नहीं सकता। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर कुछ लोगों ने मेरे Ranchi और भंडरीदह आवास पर पत्र भेजकर जान से मारने की धमकी दी है। मैं ऐसी धमकियों से डरने वाला नहीं हूं। किसी में यदि हिम्मत है तो सीधे मुलाकात करे। बीमार होने के बावजूद मैं सीधे लड़ाई लड़ने को तैयार हूं। ये बातें शिक्षा मंत्री ने नावाडीह के परसबनी पंचायत में एक अस्पताल के शिलान्यास के दौरान लोगों को संबोधित करते हुए कही। बता दें कि शिक्षा मंत्री के Ranchi और भंडरदह आवास पर कुछ अज्ञात लोगों ने चिट्ठियां फेंक कर जान से मारने की धमकी दी थी। वहीं मंत्री ने धमकी पर कहा है कि मेरी जान की हिफाजत के लिए राज्य की जनता खड़ी है। शिक्षा मंत्री महतो ने नवाडीह के परसबनी पंचायत के कंचनपुर गांव में स्वास्थ्य विभाग द्वारा तीन करोड़ चालीस लाख की लागत से बने पचास बेड के प्री फैब्रिकेटेड अस्पताल निर्माण का शिलान्यास किया है।
पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक में cm Hemant ने मांगे एक लाख छत्तीस हजार करोड़। कोलकाता में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की मौजूदगी में पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक हुई। इस बैठक में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कोल कंपनियों पर Jharkhand के बकाया एक लाख छत्तीस हजार करोड़ की मांग की। सीएम ने सीआरपीएफ को लेकर भी बड़ी बातें कही। बता दें, Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कोलकाता में शनिवार को पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक में विभिन्न कोयला कंपनियों पर लैंड कंपनसेशन और रॉयल्टी के मद में Jharkhand के बकाया एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए का भुगतान करने की मांग उठाई। बैठक में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद थे। खेलो Jharkhand प्रतियोगिता के प्रथम चरण का समापन। 15 दिसंबर से Ranchi के खेलगांव में आयोजित राज्य स्तरीय खेलो Jharkhand के प्रथम चरण का शनिवार को समापन हो गया है। प्रथम चरण में हॉकी, एथलेटिक्स, कुश्ती और कराटे का खेल आयोजित किया गया था। इसमें राज्य के 24 जिलों के लगभग 2500 प्रतिभागी शामिल हुए। सभी प्रतिभागियों के विजेताओं को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी अश्रिता लकड़ा द्वारा राज्य कार्यक्रम पदाधिकारी धीरसेन ए सोरेंग के द्वारा पुरस्कृत किया गया। वहीं दूसरे चरण की प्रतियोगिताएं 19 से 21 दिसंबर तक Ranchi के खेलगांव में आयोजित की जाएगी। पचास हजार शिक्षकों की भर्ती के साथ साथ जे टेट परीक्षा भी नहीं होगी। Jharkhand में प्राथमिक से लेकर बारहवीं क्लास तक के शिक्षकों की नियुक्ति अटक गई है। Jharkhand हाई कोर्ट ने JSSC स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 को रद्द कर दी है। बता दें, राज्य के प्लस टू विद्यालयों में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो गई थी, जबकि प्राथमिक विद्यालयों में नियुक्ति की तैयारी की जा रही थी। इसके लिए जिलों को आरक्षण रोस्टर क्लियर करने तक को कह दिया गया था। आरक्षण रोस्टर क्लियर करके प्राथमिक शिक्षा निदेशालय को भेजा जा चुका था। दरअसल Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने JSSC स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 के आधार पर बदलाव किया गया था। इसमें प्राथमिक, हाई और प्लस टू शिक्षक नियुक्ति में भी आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए Jharkhand से मैट्रिक इंटर पास करना अनिवार्य कर दिया गया था। उधर Jharkhand में शिक्षक पात्रता परीक्षा पिछले पाँच साल से नहीं हुई है। नियमावली को रद्द होने के बाद अब आगे भी जे टेट न हो पाने की आशंका है। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा प्रस्ताव Jharkhand एकेडमी काउंसिल को भेजा गया था। cm Hemant 18 दिसंबर को सीएम आवास में करेंगे यूपीए विधायक दल की बैठक। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 18 दिसंबर रविवार को मुख्यमंत्री आवास में यूपीए विधायकों की बैठक करेंगे। विधानसभा के शीतकालीन सत्र से एक दिन पहले मुख्यमंत्री ने संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए के सभी विधायकों को अपने आवास पर बुलाया है। इस बैठक में शीतकालीन सत्र में सरकार की रणनीति पर चर्चा की जाएगी। सूत्रों ने शनिवार को यह जानकारी दी है। बता दें, राजधानी Ranchi के कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवास पर अपराह्न तीन बजे होने वाली बैठक की अध्यक्षता हेमंत सोरेन करेंगे।
Jharkhand में गूंजेगा सिंहासन खाली करो कि जनता आती है बीजेपी। हेमंत सोरेन सरकार के तीन साल पूरे होने वाले हैं। सरकार की ओर से इस अवसर पर कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपनी उपलब्धियां गिनाएंगे, लेकिन विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी हेमंत सोरेन सरकार की पोल खोलने के लिए तैयार है। उसने पोल खोल अभियान की शुरुआत करने का निश्चय लिया है। बता दें, Jharkhand प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जानकारी दी है कि उन्होंने कहा है कि सिंहासन खाली करो कि जनता आती है के आह्वान के साथ भाजपा हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ पोल खोल अभियान शुरू करेगी। इस दौरान राज्य सरकार की नाकामियों का भंडाफोड़ किया जाएगा, जनता को उसके बारे में बताया जाएगा। नियुक्ति नियमावली रद्द होने से छात्रों की बड़ी परेशानी। नियुक्ति नियमावली रद्द होने से एक बार फिर छात्रों की परेशानी बढ़ गई है। रात दिन सरकारी नौकरी पाने के लिए परीक्षा की तैयारी करने वाले छात्र सरकार की नीतियों पर न्यायालय का डंडा चलने का शिकार होते हैं। बता दें, अभी सोनी कुमारी बनाम राज्य सरकार का मसला हाई कोर्ट शिक्षक नियुक्ति 2016 मामले में थमा भी नहीं था कि हेमंत सरकार के द्वारा 10 अगस्त 2021 को लाई गई नियुक्ति नियमावली को हाई कोर्ट ने रद्द कर दी है। हाई कोर्ट के द्वारा इस नियुक्ति नियमावली को रद्द किए जाने के बाद एक बार फिर Jharkhand में सरकारी विभागों में बड़े पैमाने पर JSSC से होने वाली नियुक्ति पर ग्रहण लग गया है। नौकरी के लिए परीक्षा नहीं तो फ्री कोचिंग क्यों कराने में जुटी है सरकार। राज्य सरकार को उम्मीद है कि युवाओं के लिए शुरू की गई दो महत्वपूर्ण योजना Jharkhand के युवाओं को न केवल हुनरमंद बनाने का काम करेगा, बल्कि सरकारी या गैर सरकारी नौकरी पाने में भी सहायता साबित होगा। मगर जिनके लिए सरकार ने मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना और मुख्यमंत्री सारथी योजना जैसी स्कीम लॉन्च की है, युवा ही सरकार की नीतियों से खफा हैं। उनका कहना है कि जब नौकरी के लिए परीक्षा ही नहीं होगी तो सरकार फ्री कोचिंग बेकार कराने में जुटी है। बता दें, चतरा से मुख्यमंत्री सारथी योजना और मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना की शुरुआत होने के बाद इसे राज्य के विभिन्न जिलों में शुरू करने की तैयारी की जा रही है। एमबीबीएस बीडीएस में नामांकन के लिए स्टे राउंड काउंसलिंग शुरू। राज्य के सरकारी एवं गैर सरकारी मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस, बीडीएस तथा बीएचएमएस में दो राउंड की काउंसलिंग तथा माप अप राउंड की काउंसलिंग के बाद भी सीटें रिक्त रह गई है। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने अब इन सीटों पर नामांकन के लिए स्टे राउंड काउंसलिंग का निर्णय लिया है। यह काउंसलिंग शनिवार से शुरू हो गई है। इसके तहत रविवार तक ऑनलाइन निबंधन तथा सीटों का विकल्प का चयन किया जा सकेगा। बता दें, पार्षद ने उन्नीस से इक्कीस दिसंबर तक औपबंधिक रूप से सीटों का आवंटन करेगा तथा इसी अवधि में संबंधित मेडिकल कॉलेजों में नामांकन होगा। किसान संघ के प्रतिनिधि रैली में भाग लेने दिल्ली रवाना। भारतीय किसान संघ Jharkhand प्रदेश से किसान गर्जना रैली में भाग लेने शनिवार को रवाना हुआ। Jharkhand के किसान और साथ में किसान संघ के सभी पदाधिकारी, प्रदेश अध्यक्ष जय सिंह, अनिल शर्मा, महामंत्री प्रकाश नारायण, धीरेन्द्र अग्रवाल, प्रदेश मंत्री दीपक और शिव ने झंडा दिखाकर किसान गर्जना रैली में जाने वाले किसानों को दिल्ली के लिए रवाना किया। बता दें, बुढ़मू प्रखंड अध्यक्ष चंदन और रातू प्रखंड अध्यक्ष बेनी साहू के नेतृत्व में हजारों महिला और युवा किसानों ने भाग लिया।
Jharkhand उच्च न्यायालय में लागू हो हिंदी भाषा। ऑल इंडिया लॉयर फोरम के प्रदेश टीम के पदाधिकारियों ने प्रदेश अध्यक्ष दीपेश कुमार निराला की अध्यक्षता में Jharkhand हाई कोर्ट के वकीलों की टीम के पदाधिकारियों के साथ ऑनलाइन बैठक की। इसमें कहा गया है कि हाई कोर्ट में राजभाषा हिंदी को लागू किया जाना चाहिए, उसकी सभी कार्रवाई हिंदी में होनी चाहिए ताकि आम लोग न्याय पद्धति को आसानी से समझ सके। इस पर राज्यपाल ने जो पहल की है वह स्वागत योग्य है। राज्यपाल की चिट्ठी के आलोक में फोरम भी राष्ट्रपति को इसके समर्थन में पत्र भेजेगा। फोरम ने राज्य में एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट लागू किए जाने, वकीलों की आयुष्मान भारत योजना के तहत जोड़ते हुए निःशुल्क स्वास्थ्य बीमा का लाभ दिलाने की मांग भी की है। बीएड में दाखिले के लिए काउंसलिंग उन्नीस तक। राज्य के बीएड कॉलेज में नामांकन के लिए पहले दौर की ऑनलाइन काउंसलिंग की तिथि रांची विश्वविद्यालय प्रशासन ने 19 दिसंबर तक बढ़ा दी है। इससे पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार काउंसलिंग की अंतिम तिथि 17 दिसंबर थी, जिनमें 9000 आवेदन प्राप्त हुए थे। बता दें कि इस बार बीएड काउंसलिंग की जिम्मेदारी उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की ओर से रांची विश्वविद्यालय को दी गई है। काउंसलिंग के माध्यम से राज्य भर के एक सौ अड़तीस बीएड कॉलेजों में तेरह हज़ार छः सौ सीटों पर नामांकन होना है। रामगढ़ से पांडे गिरोह में पाँच गुर्गे गिरफ्तार। Jharkhand की रामगढ़ पुलिस ने ठेकेदार देवांशु साहा पर हुए गोलीबारी मामले में मुख्य शूटर समेत चार अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार अपराधियों के पास से एक मेड इन यूएस सात पॉइंट छः पाँच ऑटोमेटिक पिस्टल, सात पॉइंट छः पाँच एम एम की पाँच गोली, छः स्क्रीन टच और एक कीपैड मोबाइल, काले रंग की एक बजाज पल्सर मोटरसाइकिल, एक काला रंग का पीठू बैग भी बरामद किया गया। मालूम हो कि ठेकेदार देवांशु साहा पर 8 दिसंबर को बिजुलिया रेलवे ओवरब्रिज के निकट अपराधियों द्वारा छह से सात राउंड गोलीबारी की गई थी, जिसमें वो गंभीर रूप से घायल हो गए थे। Jharkhand पुलिस के जवान कामेश्वर ने की आत्महत्या की कोशिश। Jharkhand पुलिस के जवान कामेश्वर बेसरा ने आत्महत्या की कोशिश की है। हालांकि उन्हें तुरंत अस्पताल पहुंचाया गया, जहां उनका इलाज किया जा रहा है। कामेश्वर मोराबादी इलाके में रहते हैं। फिलहाल रिम्स के इमरजेंसी वार्ड में गंभीर हैं। बता दें, Jharkhand पुलिस के जवान कामेश्वर बेसरा ने आत्महत्या की कोशिश की है। उन्हें तुरंत रिम्स पहुंचाया गया है, जहां इनका इलाज चल रहा है। कामेश्वर मोराबादी इलाके में रहते हैं। इधर पुलिस इस बात की भी जांच कर रही है कि जवान ने खुद को गोली मारी या फिर हादसा हुआ है। एचईसी कर्मचारियों ने निकाला मशाल जुलूस। एचईसी के कर्मचारी अपनी विभिन्न मांगों और वेतन को लेकर पिछले एक महीने से ज़्यादा समय से भी विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी के मद्देनजर शनिवार की देर शाम एचईसी के कर्मचारी और पदाधिकारियों ने मशाल जुलूस निकालकर विरोध किया। मशाल जुलूस मार्च के दौरान राज्य सरकार, केंद्र सरकार और एचईसी के प्रबंधन के खिलाफ नारेबाजी भी की गई। विरोध प्रदर्शन के दौरान एचईसी के कर्मचारी कभी पकौड़े बेचते नजर आते हैं तो कभी चाय और जलेबी बेचते। विरोध प्रदर्शन के दौरान एचईसी के पदाधिकारी और कर्मचारी यही मांग कर रहे हैं कि पिछले एक साल से ज़्यादा समय से बकाया वेतन को जल्द से जल्द भुगतान करे।
खेलो इंडिया यूथ अंडर 18 हॉकी के लिए टीम घोषित। भुवनेश्वर में 20 से 30 दिसंबर तक आयोजित qualify Khelo India youth game under 18 hockey प्रतियोगिता के लिए Jharkhand से 25-25 महिला पुरुष व हॉकी खिलाड़ियों का विशेष प्रशिक्षण शिविर लगा था। इनमें से बेहतर 18-18 खिलाड़ियों का हॉकी Jharkhand टीम के लिए चयन किया गया। शनिवार को इसकी घोषणा हॉकी Jharkhand के महासचिव ने की है। टीम रविवार को भुवनेश्वर के लिए रवाना होगी। बता दें टीम में रसीम होरो शामिल हैं। जेआरडी में 24 दिसंबर को जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन। पूर्वी सिंहभूम जिला एथलेटिक्स संघ की ओर से शनिवार को संवाददाता सम्मेलन का आयोजन किया गया। संघ के सचिव रविंद्रनाथ मुर्मू ने पत्रकारों को बताया है कि 29 दिसंबर को जयपाल स्टेडियम करनडीह में क्रॉस कंट्री दौड़ चयन प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। इस चयन प्रतियोगिता के आधार पर चयनित एथलेटिक Jharkhand राज्य क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप में पूर्वी सिंहभूम जिला का प्रतिनिधित्व करेंगे। वहीं 24 दिसंबर को जेआरडी स्पोर्ट में पूर्वी सिंहभूम जूनियर एथलेटिक चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा। इसमें बालक बालिका 14 वर्ष एवं 16 वर्ष उम्र वर्ग का होना अनिवार्य है। cm Hemant ने सेना में आदिवासी रेजिमेंट की मांग की। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कोलकाता में आयोजित पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक में कहा है कि वन नियम 2022 में जिस प्रकार से वन भूमि उपयोग में ग्राम सभा के अधिकार को समाप्त कर दिया गया, उसे पूरे देश के करीब 20 करोड़ आदिवासी एवं वनों को पीढ़ियों से निवास करने वाले लोगों को अधिकार का घोर अतिक्रमण हुआ है। उनके अधिकारों की रक्षा के लिए उसे वनाधिकरण अधिनियम 2006 के अनुरूप संशोधित किया जाए। पाँच हेक्टेयर तक की वन भूमि के उपयोग के लिए राज्य सरकार का द्वारा स्वीकृति किए जाने से पूर्व के प्रावधान को बहाल किया जाए। वहीं cm Hemant सोरेन ने पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक में कहा है कि Jharkhand की विभिन्न कोयला कंपनियों जैसे सीसीएल, बीसीएल, ईसीएल पर कुल एक लाख छत्तीस हजार करोड़ का बकाया राशि शीघ्र भुगतान कराया जाए। बंद खदानों का विधिवत क्लोजर कराया जाए ताकि पर्यावरण की सुरक्षा हो सके। एके छप्पन के साथ 10 लाख का इनामी नक्सली गिरफ्तार। गया पुलिस और एसएसबी उनतीस बटालियन को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। Jharkhand के 10 लाख का इनामी और बिहार का पचास हजार का इनामी कुख्यात नक्सली अभिजीत यादव और महावीर यादव को गया पुलिस और एसएसबी उनतीस बटालियन की टीम ने धनगई थाना क्षेत्र के दुआरी जंगल से गिरफ्तार किया। कुख्यात नक्सली का एक सहयोगी कुंदन यादव भी गिरफ्तार किया गया। कुख्यात नक्सली अभिजीत यादव द्वारा वर्ष 2016 में औरंगाबाद के ढिबरा थाना क्षेत्र के काला पहाड़ पर आईडी लगाकर सात जवानों की हत्या कर दी गई थी। हाथियों से बचने के लिए dumka डीसी ने की अपील। हाथियों का झुंड dumka जिले के मसालिया जंगल में पहुंच गया है। dumka के डीसी ने अपने ट्विटर हैंडल पर अपडेट करते हुए लिखा है कि हाथियों का झुंड जामताड़ा जिला से सटे मसालिया पहुंच गया है, इसलिए लोगों से अपील है कि हाथियों को न छेड़े, आवश्यक दूरी बनाए रखे। हाथियों से होने वाली परेशानी की सूचना दूरभाष संख्या आठ नौ आठ सात सात नौ जीरो चार जीरो चार पर संपर्क कर दे। डीसी ने सुरक्षा हेतु कुछ सावधानियां की भी अपील की है। हाथियों को देखने के लिए पास न जाए और न ही किसी को पास जाने दे। हाथियों के रास्ते को न रोके और न ही भीड़ जमा होने दे। उनसे पर्याप्त दूरी बनाए रखे। धन्यवाद।